Hello students, myself poonam kumawat और इस lecture में हम लोग डिस्कशन करेंगे stomach के बारे में। alimentary canal के स्ट्रक्चर हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, जिसके अंदर हम लोगों ने माउथ, ओरल कैविटी, फेरिंग्स और एसोफेगस डिस्कशन कर चुके हैं। अब जैसा कि हम जानते हैं एसोफेगस जो है आगे ओपन होता है, जे शेप स्ट्रक्चर का एक ऑर्गन रहता है जिसको हम बोलते हैं stomach, जो डायफ्राम के जस्ट नीचे प्रेजेंट होता है। तो बेसिकली हम stomach की स्ट्रक्चर देखने वाले हैं। तो अगर उसकी मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर की बात करें तो stomach भी एक सिंगल ऑर्गन है और काफ़ी, अ, इलोंगेटेड पोर्शन है और अनलॉब्ड है, कोई अलग से यूनिलॉब्ड है, एक ही लॉब के अंदर प्रेजेंट है। और अगर शेप की बात करें तो stomach का जो शेप है वो जे शेप्ड रहता है, ठीक है। और stomach की पोजीशन की बात करें कहाँ सिचुएटेड है, तो stomach जो है वो सिचुएटेड होता है, situated on left side of abdominal cavity. Abdominal cavity के अंदर ये लेफ्ट साइड के अंदर सिचुएटेड होता है। इसके अलावा अगर हम देखें stomach जो है सबसे ज़्यादा वाइडेस्ट पार्ट है, सबसे ज़्यादा फैला हुआ widest part of alimentary canal. तो ये as it is important question बनता है। अगर वाइडेस्ट पार्ट की बात करें तो alimentary canal होगा। Stomach जो है एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होती है, मस्कुलर स्ट्रक्चर है, तो हम बोल सकते हैं it is a bag like muscular structure है। शेप इसका जे शेप रहता है। Stomach जो है, इसके अलावा अगर हम देखें कि इसकी जो पोजीशन है वो कहाँ हमें देखने को मिलता है, यानी कि ये इसोफेगस रीजन है, ठीक है। और इसोफेगस के जस्ट यहाँ पे इस तरीके से ये होता है डायफ्राम रीजन, ठीक है। तो बेसिकली इसोफेगस जो है वो बिलो द डायफ्राम होता है। ये जो रीजन है वो क्या है, डायफ्राम, ठीक है। तो stomach की अगर पोजीशन की बात करें तो ये हमें देख-, कहाँ देखने को मिलेगा, बिलो डायफ्राम के अंदर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये एक नॉर्मल स्ट्रक्चर हमें stomach की देखने को मिलती है। इसके बाद अगर हम बात करें stomach जो है बेसिकली चार पार्ट में डिवाइड रहता है, यानी कि stomach के अंदर जो है चार पोर्शन हमें देखने को मिलता है। Stomach जो है डिवाइडेड इनटू फोर पार्ट्स। इनको विद डायग्राम देखेंगे तो जो पहला पोर्शन है stomach का वो कहलाता है कार्डियक सेकंड पोर्शन जो है वो है फंडस, थर्ड पोर्शन है बॉडी और फोर्थ पोर्शन जो है वो कहलाता है पाइलोरिक। ठीक है, इन चार पार्ट से मिलकर क्या बना होता है, stomach बना होता है। डायग्रामेटिक अगर हम देखें stomach तो ये चारों पोर्शन हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिलेंगे। तो इस डायग्राम में हम देख सकते हैं कि ये इसोफेगस है और इसोफेगस जो है वो आगे ओपन होती है इस जे शेप स्ट्रक्चर के अंदर, जो कि अगर पूरी बॉडी के बात करें तो ये है ओरल कैविटी, ये इसोफेगस, और इसोफेगस जो है आगे ओपन होता है ये जे शेप स्ट्रक्चर जो क्या है stomach. ठीक है, तो stomach का अगर पोर्शन ध्यान से देखें तो इसोफेगस जो है वो आगे एक स्पिंचर से रेगुलेटर होता है जिसको L E S lowers oesophagus sphincter बोला जाता है। बेसिकली इसको हम एज ए कार्डियो स्पिंचर भी बोल सकते हैं। यहाँ पे ये प्रेजेंट रहता है स्पिंचर जो कि खाने के बैक फ्लो को प्रिवेंट करता है। इसके अलावा जो ये पोर्शन है वो पोर्शन क्या कहलाता है, कार्डियक पोर्शन है। ये डोम लाइक स्ट्रक्चर में जो प्रेजेंट है वो फंडस पोर्शन है। उसके बाद जो हमें पोर्शन दिख रहा है ये जो पोर्शन है वो है बॉडी, और लास्ट का जो पोर्शन है वो क्या कहलाता है पाइलोरिक। और पाइलोरिक रीजन को कंट्रोल करने के लिए भी यहाँ पे पाइलोरिक sphincters जो है प्रेजेंट रहते हैं। इसके अलावा दो कर्व हमें कर्वेचर देखने को मिलते हैं, ये है लेसर कर्वेचर और ये जो कर्वेचर देखने को मिलता है ये क्या कहलाता है ग्रेटर कर्वेचर। और पाइलोरस जो पार्ट है वो आगे ओपन होता है ये सी शेप स्ट्रक्चर जो कि है ड्यूडेनम, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है। ठीक है, इंटेस्टाइन। ठीक है, तो इस तरीके से आप देखोगे कि stomach के सारे पोर्शन हमें देखने को मिलता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर जो हमें स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिलती है वो रगीज, यानी कि stomach जो है उसकी इंटरनल वॉल के ऊपर हमें बहुत सारे इस तरीके से रफनेस हमें देखने को मिलती है बेसिकली। तो ये जो इनर फोल्ड जो हमें देखने को मिलते हैं stomach के इनर वॉल पे, इनको हम क्या बोलते हैं, रगीज बोला जाता है। ठीक है, तो ये जो रगीज रहते हैं, जो लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड है, ये किस तरीके के फोल्ड होते हैं, ये लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड है। ठीक है, और ये जो फोल्ड है ये इनको हम एज ए गैस्ट्रिक रगी भी बोल सकते हैं, जो हमें बहुत ही क्लियरली इस तरीके से देखने को मिल रहे हैं। ये जो फोल्ड है ये इनर सरफेस ऑफ stomach पे प्रेजेंट होते हैं और ये फोल्ड बेसिकली खाने को, खाने के अंदर यानी कि जो फूड आया है stomach में उसके अंदर जो गैस्ट्रिक जूस है उसको मिक्स करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो इस तरीके से हमें एक बहुत ही क्लियर डायग्राम जो है stomach की पोजीशन और उसके सारे के सारे जो पार्ट है वो देखने को मिलते हैं। इसके अलावा हम लोग बात कर ही रहे थे कि चार पार्ट में डिवाइड है और जो पाइलोरिक पोर्शन है, ये पाइलोरिक जो पोर्शन है वो आगे किस में ओपन होता है, पाइलोरिक पोर्शन जो है which opens into first part, that is a very important first part of small intestine, और उस पार्ट का नाम क्या है, ड्यूडेनम। ठीक है, तो पाइलोरस जो है आगे स्मॉल इंटेस्टाइन में ओपन होता है। तो ये जो सी शेप स्ट्रक्चर हमें यहाँ क्लियरली देखने को मिलती है, ये जो रीजन है वो क्या कहलाता है, ड्यूडेनम पोर्शन है। तो इस तरीके से हमें stomach की जो स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलती है। और इस पूरी स्ट्रक्चर के अंदर अगर हम देखें तो एक यहाँ पे हमारे पास रेगुलेटर है और दूसरा यहाँ पे sphincters हमें देखने को मिलता है। तो हम बोल सकते हैं कि दो टाइप के sphincters हमें देखने को मिलते हैं, टू टाइप्स, दो टाइप्स के हमें sphincters जो हैं देखने को मिलते हैं। एक जो है इनको हम कार्डियक स्पिंचर या लोअर इसोफेगस स्पिंचर भी बोल सकते हैं, और दूसरा जो स्पिंचर है वो क्या कहलाता है, पाइलोरिक स्फिंक्टर। ठीक है, इनके अगर हम फंक्शन की बात करें तो बेसिकली जो कार्डियक स्पिंचर है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, इसोफेगस, यानी कि ये प्रेजेंट होगा इसोफेगस एंड गट यानी कि stomach के बीच, और जो पाइलोरस जो प्रेजेंट होता है वो बिटवीन stomach एंड ड्यूडेनम के बीच में, ठीक है, के बीच में ये प्रेजेंट रहता है। तो इस तरीके से हमें आ, देखने को मिलता है। ये आप stomach कर लो, ठीक है। तो ये जो sphincters होते हैं इनका एक काम रहता है, ये जो sphincters होते हैं इनका अगर फंक्शन देखें तो ये बैक फ्लो ऑफ फूड को क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं। ठीक है, prevents back flow of the food. ठीक है, खाने को बैक फ्लो में नहीं जाने देते हैं। देखो क्या है कि जो stomach है ना उसका जो ये कार्डियक स्पिंचर होता है वो जो छोटी बेबी होते हैं, न्यू बॉर्न बेबी के अंदर ये काफ़ी कम डेवलप्ड होता है। तो हम लिख सकते हैं कि इन न्यू बॉर्न बेबी जो रहते हैं उनके अंदर जो कार्डियक स्पिंचर है is much less developed, कम डेवलप होता है। That is why regurgitation of gastric content जो है वो बार बार बाहर आता रहता है, इज़ वेरी कॉमन. ठीक है, बार बार वो वॉमिट करता रहता है, दूध या मतलब आप मिल्क जैसी स्ट्रक्चर वो बार बार निकालता रहता है। इसके अलावा हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे स्पेसिफिक रगीज भी हमें देखने को मिलती है। तो बहुत सारे इनर सरफेस ऑफ stomach के ऊपर बहुत सारे लॉन्गिट्यूडनल गैस्ट्रिक रगीज भी हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा जो स्पेस है stomach के अंदर वहाँ पे फूड प्रेजेंट रहता है। इसके अलावा अगर हम देखें कि stomach के अंदर बहुत सारी gastric glands भी प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, तो stomach की अगर हम बात करें, stomach के वॉल में, stomach वॉल के अंदर हमें बहुत सारी क्या देखने को मिलती है, gastric glands भी हमें देखने को मिलती है। ठीक है, तो इन gastric glands की अगर बात करें, ये बहुत सारी छोटी होती है, माइक्रोस्कोपिक होती है, बहुत ही सिंपल ट्यूबुलर ग्लैंड होती हैं और बेसिकली ये गैस्ट्रिक जूस को रिलीज़ करती है। ठीक है, तो हमें जस्ट ये वेरीफाई करना है कि कितने टाइप की ग्लैंड्स जो है बेसिकली प्रेजेंट होती है। तो फोर टाइप की, four types of gastric gland जो है प्रेजेंट होती है। पहली जो ग्लैंड हमें देखने को मिलती है वो होती है म्यूकस ग्लैंड्स। ठीक है, दूसरी हमें जो देखने को मिलती है वो है ऑक्सेंटिक ग्लैंड्स, या फिर इनको एक और नाम से जाना जाता है पेरिटाइल ग्लैंड या पेरिटाइल सेल्स। थर्ड जो है वो क्या कहलाती है, चीफ सेल्स, या फिर इनको बोला जाता है पेप्टिक सेल्स, या फिर एक और इनका नाम दिया जाता है वो है जाइमोजन सेल्स। ठीक है, इसके अलावा फोर्थ टाइप की ग्लैंड रहती है वो रहती है एंटेरो एंडोक्राइन ग्लैंड्स या सेल्स। तो बेसिकली ये चारों ग्लैंड्स क्या फंक्शन परफॉर्म करती है, कौन-कौन सा गैस्ट्रिक जूस ये रिलीज़ करती हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जब हम gastric gland यानी कि जो डाइजेस्टिव ग्लैंड की स्ट्रक्चर देखेंगे तो वहाँ इन सब चीज़ों को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे।
अब अगर हम देखें तो stomach का जो ओवरऑल जो स्ट्रक्चर है वो हमारे पास जो आता है वो कुछ इस तरीके से होगा। तो ओवरऑल हम stomach का जो डायग्राम है वो कुछ इस तरीके से देखते हैं। इसोफेगस जो आगे इस जे शेप स्ट्रक्चर में ओपन होता है जिसको हम बोलते हैं stomach. Stomach के चार पोर्शन थे, एक कार्डियक रीजन था, एक फंडस रीजन था, एक पाइलोरस रीजन था और एक बॉडी रीजन था, जिसके अंदर बहुत सारे फोल्ड इनर सरफेस में हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा दो स्पेसिफिक sphincters भी थे, पाइलोरिक स्पिंचर था और कार्डियक या लोअर इसोफेजियल स्पिंचर था जो बैक फ्लो को रोकते हैं। और जो stomach है वो आगे किसमें ओपन होता है, ड्यूडेनम रीजन में आके ओपन होता है। तो इस तरीके से इस lecture में हम लोगों ने बेसिकली किसकी स्ट्रक्चर देखी, stomach के स्ट्रक्चर देखी। तो अब देखते हैं stomach के function. Function of stomach. Stomach के बेसिकली दो इम्पॉर्टेंट फंक्शन रहते हैं। Stomach जो होता है वो स्टोरेज करता है ऑफ फूड को टेम्परेरी, ठीक है। और सेकंड जो फंक्शन हमारे सामने रहता है वो क्लीनिंग ऑफ फूड, जो कि कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होते हैं फूड के अंदर, उनको आ, मिक्स करता है, उन उस सारे फूड को मिक्स करेगा किसके साथ, विद गैस्ट्रिक जूस के साथ, ठीक है। इसके अलावा कुछ ऐसी ड्रग्स हैं या अल्कोहल है, इनके एब्जॉर्प्शन में भी ये हेल्प करता है, ठीक है। तो एब्जॉर्प्शन में भी इसकी हेल्प रहती है। तो मेनली तीन फंक्शन हमें stomach के देखने को मिलता है। इसके अलावा जो गैस्ट्रिक जूस है वो खाने के डाइजेशन में भी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो आप लिख सकते हैं कि गैस्ट्रिक गैस्ट्रिक जूस जो है वो डाइजेशन में भी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, डाइजेशन ऑफ फूड के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इस तरीके से ये थे हमारे पास stomach के फंक्शन। इसके अलावा देखें कि stomach के अंदर स्पेसिफिक और भी ग्लैंड्स हैं और हर एक ग्लैंड्स का अपना अपना अलग अलग काम रहता है। तो जो भी ग्लैंड्स हैं इनके जो फंक्शन रहते हैं ये हम स्पेसिफिक डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के अंदर डिस्कशन करेंगे। सो नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं, सो नेक्स्ट lecture में मिलते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ। तब तक के लिए stay happy, keep studying, thank you.